नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश संधू आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कुछ दिन पहले मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एक नोटिफिकेशन निकाली थी जम्मू कश्मीर को लेके कि आप कोई भी जम्मू कश्मीर के अंदर ज़मीन खरीद सकता है, उसकी कंडीशन क्या है, आप उस नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप अभी भी ऐसी बहुत सारी States हैं, ऐसे बहुत सारे एरिए हैं जहां पे आप अभी तक भी ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं। तो हम इस वीडियो के अंदर समझेंगे कि ऐसी कौन सी स्टेट है जहां पे आउटसाइडर्स को ज़मीन खरीदना मना है, मतलब कि बाहर का आदमी कोई भी ज़मीन उस स्टेट के अंदर या फिर उस एरिया के अंदर नहीं खरीद सकता है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली स्टेट हमारे पास आती है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश का Himachal Pradesh tenancy and land reform act का सेक्शन 118, सेक्शन 118 रिस्ट्रिक्शन इंपोज करता है, मतलब कि पाबंदी लगाता है transfer of agriculture land to a non agriculturalist. मतलब कि जो एग्रीकल्चर land है वो नॉन एग्रीकल्चरलिस्ट को ट्रांसफर आप नहीं कर सकते हैं। ये सेक्शन 118 बात करता है। उसको ना तो आउटसाइडर या फिर चाहे वो हिमाचल प्रदेश के अंदर ही क्यों ना रहता हो, अगर वो कृषक नहीं है, मतलब कि वो कृषि नहीं करता है, उस land को नहीं खरीद सकता है। लेकिन ये कोई एब्सोल्यूट रूल नहीं है, इसकी बहुत सारी एक्सेप्शंस हैं। अगर आपको हिमाचल सरकार परमिशन देती है तब आप land खरीद सकते हैं, अदरवाइज आप land नहीं खरीद सकते हैं। तो ये हमारे पास ये पहली स्टेट है। सेकंड स्टेट हमारे पास आती है सिक्किम। सिक्किम को स्पेशल स्टेटस मिला है according to article 371 F of the constitution. जब सिक्किम को भारत में मिलाया गया था, उसका विलय भारत में हुआ था। सिक्किम को भारत में मिलाए जाने से पहले ही वहाँ पे कानून थे कि कोई भी आउटसाइडर्स वहाँ पे ज़मीन नहीं खरीद सकता है, और सिक्किम को भारत में मिलाने के बाद भी वो कानून वैसे की वैसे रहे। सिक्किम को स्पेशल स्टेट का दर्जा मिला है according to article 371 F of the constitution. मतलब कि वहाँ पे ना तो आउटसाइडर्स को land बेच सकते हैं, ना कोई प्रॉपर्टी बेच सकते हैं। ये राइट होता है सिर्फ सिक्किम के लोगों के पास ही, जो लोग उस राज्य के अंदर रहते हैं वही उस land को बेच सकते हैं और खरीद सकते हैं, एक्सेप्ट सम म्यूनसिपल एरियाज। जहाँ पे कोई म्यूनसिपल एरिया है वहाँ पे एक्सेप्शंस होती है। और सिक्किम के जो ट्राइबल एरिया हैं वहाँ पे तो सिक्किम के लोग भी ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं जो ट्राइबल्स नहीं है। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ट्राइबल्स ही ज़मीन खरीद सकते हैं, उनको बेच सकते हैं। जो सिक्किम के और लोग हैं वो वहाँ पे ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं। तो ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं सिक्किम के अंदर। नेक्स्ट स्टेट हमारे पास आती है नागालैंड। नागालैंड को भी एक स्पेशल स्टेटस मिला हुआ है according to article 371 A. Central government भी नागालैंड के लिए लॉ नहीं बना सकती है इन रिस्पेक्ट ऑफ ओनरशिप और ट्रांसफ़र ऑफ land. जहाँ पे ओनरशिप की बात होती है, जहाँ पे ट्रांसफ़र की बात होती है land की, वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट भी लॉ नहीं बना सकती है। ये पावर है सिर्फ और सिर्फ नागालैंड की स्टेट गवर्नमेंट के पास कि वो वहाँ पे लॉज बना सकती है और रिस्ट्रिक्ट कर सकती है आउटसाइडर्स को नागालैंड में ज़मीन खरीदने से। जो नागालैंड के निवासी हैं, जो वहाँ पे रहते हैं, वही वहाँ पे ज़मीन खरीद सकते हैं, अदरवाइज़ और लोग वहाँ पे ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं जो नागालैंड के निवासी नहीं हैं। नेक्स्ट में सिक्स शेड्यूल की हम बात करेंगे। सिक्स शेड्यूल के अंदर States बोली गई हैं आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और वेस्ट बंगाल का Darjeeling area. Six schedule allow करता है एक ऑटोनॉमस काउंसिल तैयार करने के लिए जो ट्राइबल्स एरिया हैं इन States के अंदर, वहाँ पे वो रिस्ट्रिक्शन इम्पोज कर सकती हैं कि कोई भी आउटसाइडर्स इन एरियाज के अंदर ज़मीन ना खरीदे। तो ये सिक्स शेड्यूल बात करता है। नेक्स्ट स्टेट हमारे पास आती है मिजोरम। मिजोरम के पास भी राइट है आर्टिकल 371 जी के अकॉर्डिंग कि वो रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं ownership and transfer of land in non tribal areas. तो ये डिस्कशन होती है मिजोरम असेंबली के पास। नेक्स्ट स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी बड़े लंबे समय से कस्टमरी रूल्स चले आ रहे थे ओनरशिप ऑफ land के लिए कि वहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट भी इंटरफेयर नहीं कर सकती है। वो पावर सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है कि वहाँ पे वो इंटरफेयर कर सकती है, वहाँ पे वो रिस्ट्रिक्शन इम्पोज कर सकती है कि कौन वहाँ पे ज़मीन खरीदेगा और, और कौन नहीं खरीदेगा। नेक्स्ट है जो ट्राइबल्स land है झारखंड के अंदर, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ के अंदर, वहाँ पे भी आउटसाइडर्स ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं। जो ट्राइबल हैं वही वहाँ पे ज़मीन खरीद सकते हैं, उसको बेच सकते हैं, आउटसाइडर्स नहीं खरीद सकते हैं, चाहे वो उस स्टेट के अंदर ही क्यों ना रहते हों, लेकिन अगर वो नॉन ट्राइबल्स हैं तो वो भी वहाँ पे ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं। तो यही था आज के लिए। हमने इस वीडियो के अंदर जाना कि ऐसी कौन सी States हैं, ऐसे कौन से एरिया हैं जहाँ पे आउटसाइडर्स ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं। अगर कोई एरिया ट्राइबल एरिया है तो वहाँ पे जो नॉन ट्राइबल्स हैं वो भी वहाँ पे ज़मीन नहीं खरीद सकते हैं, फिर चाहे वो उस स्टेट के अंदर ही क्यों ना रहते हों। तो यही था आज के लिए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है या फिर कोई सुझाव है वो भी कमेंट कर सकते हैं। Channel Subscribe नहीं किया तो कर दीजिए। Thank you and thanks for watching.